हाई दोस्तों मैं हूँ प्रणाई और टैकी प्रणा चैनल में आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो मैं आप सब को लिनोबो टैप फोर एट प्लस टेबलेट के बारे में एक बैस्क बैक कवर के बारे में इनफर्म करना चाहता हूँ तो दोस्तों अगर आप लिनोबो टैप फोर एट प्लस टेबलेट को पर्चेस कर चुके या फिर पर्चेस करने के बारे में सोच रहे होंगे जरूर से एक बैक कवर भी पर्चेस करने के बारे में सोच रहे होंगे क्योंकि इसका जो बैक पैनल आप देख सकते के कम्प्लीटली ग्लास से डिजाइंड है ग्लास से कंस्ट्रक्टेट है तो अगर एक बार आपके हाथ से यह गिर गया तो बचने का चांस बिल्कुल ही क हमें तो आप ज़रू से कवर जो है बैक कवर ना हो फिलीप कवर आप जरू से पर्चेस करने के बारे में सोच रहे होंगे तो इस वीडियो मैं आप सब को लिनुवर टेफ फौर एट प्लस के कवर में बताऊंगा तो दोस्तो चलिए जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट क करते हैं और टाइम वेस्ट ना करके इस वीडियो को शूरू करते हैं तो दोस्तों यह है हमारा बैक कवर जो कि आप देख सकते के काफी अच्छी पैकेजिंग के साथ यह आती है और एमाजोन से मैंने इसको पर्चिस किया था और यह है इस एमाजोन का कवर जो की मुझे एमाजोन से इस कवर में यह मिल गया था तो यह हमारा वारा बैक कवर जिसको आप उस करने वाला है तो इसको अभी ऑन्बोक्स कर लेता अफ्सी तो कुछ खास है नहीं ज़र्श्ट में इसके अंदर और एक ऐसा कुछ यह है हमारा main back cover तो आप देख सकते के back cover की quality काफी अच्छी है और जैसा कि आप देख सकते यह hard back cover नहीं है यह soft back cover है और इसको आप band भी कर सकते तो काफी अच्छा एक portable back cover है और इसको use करने से आपका जो tablet है वो slim भी दिखेगा और आपके हाथ में भी एक अच्छा feel यह देगा तो मैं इसको जल्दी से अपने tablet में install करके आपको इसका एक overview provide कर देता हूँ तो दोस्तों आप देख सकते के मेरे tablet में मेरा यह back cover और यह translation type का एक back cover है तो आप इस back cover को use कर सकते हैं और यह काफी अच्छा back cover है और इसके एक overview की बात करो इसकी lab site की overview की बात करो तो आप देख सकते हैं कि इसकी fingerprint scanner के लिए भी काफी अच्छा एक place है लेकिन fingerprint scanner की अगर personally बात करो तो थोरा सा अगर यह उपर की तरफ होता तो अच्छा होता क्योंकि मेरा हाथ जब में place करता हूँ तो थोरा सा मुझे uncomfortable feel होता है तो फिर भी ठीक है back cover के pricing के अनुसर इसकी जो pricing है back cover की वो है 899 रूपीज मतलब के 900 रूपीज से मैंने इसको purchase किया है Amazon से और link मैं नीचे video की description में provide कर दूँगा वहाँ से आप check कर सकते है और इसके उपर जो volume rockers के लिए जो space यहाँ पर provide किया गया है वो काफी अच्छा है और easily मैं volume rockers को यहाँ पर use कर सक तो आपने दोनों ही finger से मतलब कि single finger से और इसके उपर की बात करो तो इसके USB type C के लिए भी अच्छा खासा इसका space है यहाँ भी 3.5 mm headphone jack के लिए अच्छा खासा space है speaker grill के लिए आप देख सकते हैं काफी अच्छा space है और बिलकुली map के यह जो space उनों लोग उने provide किया है और left side की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ भी space नहीं है क्योंकि open करने की हमें कोई भी ज़रुरत है नहीं यहाँ और नीचे बस एक microphone के लिए एक vent है और यह दोस्तो बस इस वीडियो पे तो मैं आप सबको इसी back cover के बारे में बोलना चाहता था तो इस tablet का जो full review है वो मैं 2-3 news करने के बाद मैं आप सबको full review provide कर दूँगा जो कि मैं इसको already 2-3 news कर चुका हो और 1-2 news करके मैं आप सबको बोल दूँगा और वैसे tablet का अफी अच्छा आया तो जरूर से लाइक कर दीजिए दोस्तों इस वीडियो को शेर कर दीजिए मेरी इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लिए क्यूंकि मैं रोज आपके लिए ऐसी इंट्रेस्टिंग और helpful टेग वीडियो लाता रहता हो तो थैंक्यू फोर वाचिंग इस वीडियो देट लोग शुसिता ओड़ को जया देए कि लोकी लाता हो जाज वीडियो il Oo देएगINK को बार uns देएग जया वीडियो il